नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
केंद्र सरकार का राज्यों को निर्देश, सुबह नौ बजे के बाद फहराए तिरंगा। केंद्र सरकार ने सभी राज्यों के मुख्य सचिव एवं केंद्र शासित प्रदेशों के प्रशासकों को पत्र भेजकर 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर झंडोत्तोलन संबंधी दिशा निर्देश दिए हैं। पत्र में कहा गया है कि राज्य की राजधानियों, जिला मुख्यालयों, उपमंडल, प्रखंड, ग्राम पंचायत, गांवों आदि में स्वतंत्रता दिवस समारोह, राष्ट्रीय ध्वज फहराने का आयोजन प्रातः नौ बजे के बाद शुरू किया जाना चाहिए। स्वतंत्रता दिवस समारोह के आयोजन संबंधी कार्यक्रम भी दिया गया है। इसमें कहा गया है कि राज्य स्तर पर मुख्यमंत्री द्वारा राष्ट्रीय ध्वज फहराया जाए। वहीं राष्ट्रगान, राज्य पुलिस, अर्धसैनिक बलों, होमगार्ड, एनसीसी, स्काउट द्वारा गार्ड ऑफ ऑनर की प्रस्तुति की जाए। इसके बाद मुख्यमंत्री द्वारा जनता को संबोधन और उसके बाद राष्ट्रगान के साथ समारोह का समापन किया जाए। वहीं इसके अलावा जिले से लेकर पंचायत स्तर तक कार्यक्रम के आयोजन की रूपरेखा भी बताई गई है। साथ ही प्रमुख स्थानों पर स्वच्छ भारत अभियान और पौधारोपण अभियान चलाने को भी कहा गया है। मोरहाबादी मैदान में Cm Hemant 9 बजे करेंगे झंडोत्तोलन। स्वतंत्रता दिवस पर राजधानी Ranchi में कई कार्यक्रम होंगे। मुख्य समारोह मोरहाबादी मैदान में सुबह 9 बजे होगा। यहां मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन झंडोत्तोलन करेंगे। वहीं विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो Jharkhand विधानसभा में सुबह नौ बजकर तीस मिनट पर झंडोत्तोलन करेंगे। बता दें, बीजेपी प्रदेश कार्यालय में सुबह साढ़े दस बजे झंडोत्तोलन होगा। वहीं Jharkhand पुलिस मुख्यालय में डीजीपी ग्यारह बजे झंडोत्तोलन करेंगे। इसके अलावा स्वतंत्रता दिवस पर शहर में कई कार्यक्रम और प्रतियोगिता भी होंगे। Cm Hemant जरूरतमंदों को आवास के लिए आज करेंगे नई योजना की घोषणा। स्वतंत्रता दिवस पर होने वाले राजकीय समारोह में राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन उपराजधानी dumka के गांधी मैदान में और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन Ranchi के मोराबादी मैदान में राष्ट्रीय ध्वज फहराएंगे और परेड की सलामी लेंगे। ध्वजारोहण की तैयारियों को अंतिम रूप दे दिया गया है। सूत्रों के अनुसार मुख्यमंत्री जरूरतमंदों को आवास का तोहफा देने के लिए नई योजना की घोषणा कर सकते हैं। इसके साथ ही बुढ़ा पहाड़ एक्शन प्लान को लेकर भी घोषणा करेंगे। बुढ़ा पहाड़ एक्शन प्लान तैयार हो गया है। दूसरी ओर विभिन्न जिलों में होने वाले राजकीय समारोह में राज्य सरकार के मंत्री झंडारोहण करेंगे। वहीं ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम साहेबगंज में, खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव लोहरदगा में, श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता चतरा में, परिवहन मंत्री चंपई सोरेन सरायकेला खरसावां में, महिला बाल विकास एवं समाज कल्याण मंत्री जोबा मांझी पश्चिमी सिंहभूम में और स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता पूर्वी सिंहभूम में, कृषि मंत्री पलामू में।
सिविल जज के 138 पदों पर जेपीएससी करेगा नियुक्ति। Jharkhand न्यायिक सेवा के तहत सिविल जज के 138 पदों पर नियुक्ति होगी। इसे लेकर Jharkhand लोक सेवा आयोग ने सोमवार को सूचना जारी कर दी है। इन पदों पर नियुक्ति के लिए 21 अगस्त से 21 सितंबर शाम पाँच बजे तक ऑनलाइन आवेदन भरे जाएंगे और अभ्यर्थी परीक्षा शुल्क का भुगतान 27 सितंबर तक कर सकेंगे। जानकारी के मुताबिक इन पदों पर नियुक्ति के लिए विधि में स्नातक के साथ अधिवक्ता अधिनियम के तहत निबंधन अनिवार्य अर्हता निर्धारित की गई है। अभ्यर्थी की आयु सीमा 31 जनवरी 2023 को 22 वर्ष से अधिक तथा 35 वर्ष से कम होनी चाहिए। वहीं अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा महिला अभ्यर्थी को अधिकतम आयु सीमा में तीन वर्ष की छूट दी जाएगी। नियुक्ति जेपीएससी द्वारा आयोजित की जाने वाली लिखित परीक्षा तथा साक्षात्कार के माध्यम से होगी। Ranchi में इलाजरत राजेंद्र साहू के निधन से गुस्साए लोगों ने सड़क किया जाम। अमन साहू गैंग के गुर्गों की गोली से घायल कोयला कारोबारी सह बीजेपी नेता राजेंद्र साहू की सोमवार को Ranchi के मेडिका अस्पताल में इलाज के दौरान मौत हो गई। उन्हें शनिवार की शाम बालूमाथ में अपराधियों ने तीन गोली मारी थी। उधर उनकी मौत की खबर मिलते ही लातेहार के बालूमाथ में लोग उग्र हो उठे। उन्होंने हत्याकांड में शामिल एक संदिग्ध का स्कॉर्पियो भी फूंक दिया। लोगों का कहना था कि इस व्यक्ति ने ही शूटरों को अपने घर में पनाह दी थी। मौके पर पहुंची पुलिस ने आग बुझाई। दूसरी ओर अपराधियों की गिरफ्तारी की मांग को लेकर सुबह पाँच बजे से ही नेशनल हाईवे निन्यानवे समेत थाना चौक, पुरमा मोड़, टमटम टोला, ओवरब्रिज, बालूमाथ रेलवे साइडिंग समेत कई स्थानों पर सड़क जाम कर दिया गया। dumka में तालाब में डूबकर चार बच्चों की मौत। dumka के सरैयाहाट और गोड्डा के महगामा में रविवार को डूबने से छह बच्चों की मौत हो गई है। dumka में सभी चारों बच्चे जहां स्नान करने तालाब में घुसे थे, वहीं गोड्डा में दोनों बच्चे बकरी चराने के दौरान पानी भरे गड्ढे में डूब गए। छह बच्चों में तीन लड़के और तीन लड़कियां शामिल हैं। मृत बच्चों की शिनाख्त श्याम यादव के पुत्र कुंदन कुमार, सुबोध मांझी की पुत्री रेखा कुमारी, छवि कांत मांझी की बेटी ज्ञान गंगा कुमारी और संतोष मांझी की पुत्री नंदिनी कुमारी के रूप में की गई। यह सभी बच्चे dumka के सरैयाहाट प्रखंड के रहने वाले थे। वहीं dumka के सरैयाहाट थाना क्षेत्र के पथरिया बांध तालाब में स्नान करने गए चार बच्चे की गहरी पानी में डूब जाने से मौके पर ही मौत हो गई है। ईडी के समन को सीएम सोरेन ने दी चुनौती। Ranchi के बहुचर्चित जमीन घोटाले मामले में ईडी ने हेमंत सोरेन को समन भेजा था और मामले में पूछताछ के लिए बुलाया था, लेकिन मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सोमवार को ईडी कार्यालय नहीं पहुंचे। मुख्यमंत्री ने ईडी को उनके समन का जवाब भेजकर समन वापस लेने के लिए कहा है। Cm Hemant सोरेन ने ईडी को लिखा कि आपके द्वारा इस मामले में किया गया समन गैर कानूनी है।
आप लोग राजनीतिक इशारे पर काम कर रहे हैं, हम इसके खिलाफ कानूनी सलाह लेकर आगे बढ़ेंगे। बताया जा रहा है कि ईडी उन्हें बहुत जल्द दूसरा समन करेगी। जानकारी के मुताबिक ईडी ने Ranchi के बहुचर्चित जमीन घोटाला मामले में मुख्यमंत्री को पूछताछ के लिए समन किया था। मामले में Ranchi के पूर्व उपायुक्त छवि रंजन, कोलकाता के व्यवसायी अमित अग्रवाल, न्यूक्लियस मॉल के संचालक विष्णु अग्रवाल, बड़गाई अंचल के राजस्व उप निरीक्षक भानु प्रताप सहित चौदह आरोपी गिरफ्तार हो चुके हैं। Cm Hemant ने टाना भक्तों को दिया भरोसा। सीएम हेमंत सोरेन से सोमवार को कांके रोड Ranchi स्थित मुख्यमंत्री आवासीय कार्यालय में राष्ट्रीय स्वतंत्रता सेनानी टाना भगत संघ का एक प्रतिनिधिमंडल मिला। इस दौरान उन्होंने सीएम हेमंत सोरेन को Jharkhand के टाना भगत समुदाय की समस्याओं से अवगत कराया। सीएम ने टाना भक्तों की बातों को गंभीरता से सुना और भरोसा दिया है कि उनकी समस्याओं के निराकरण के लिए सकारात्मक कार्रवाई की जाएगी। इस मौके पर मुख्यमंत्री के सचिव विनय कुमार चौबे, राष्ट्रीय स्वतंत्रता सेनानी टाना भगत संघ के बुधराम टाना भगत उपस्थित थे। Jharkhand में बिना मान्यता के चल रहे उनसठ सौ छप्पन स्कूल। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की रिपोर्ट के अनुसार राज्य में प्राथमिक से लेकर प्लस टू स्तर तक के उनसठ सौ छप्पन विद्यालय बिना मान्यता के चल रहे हैं। स्कूल प्रबंधन बिना मान्यता के ही बच्चों का नामांकन ले रहे हैं, जबकि शिक्षा का अधिकार अधिनियम के प्रावधान के तहत स्कूलों को पहले मान्यता लेना है, फिर नामांकन। बिना मान्यता प्राप्त इन विद्यालयों में आठ लाख से अधिक बच्चे नामांकित भी हैं। विभाग की ओर से तैयार रिपोर्ट 2022-23 के अनुसार इन विद्यालयों में आठ लाख तिरपन हज़ार छः सौ अड़तालीस बच्चे नामांकित हैं। शिक्षा का अधिकार अधिनियम के अनुरूप कक्षा एक से आठ तक के विद्यालय संचालन के लिए आरटीई के प्रावधान के अनुरूप मान्यता लेना आवश्यक है। आईजी प्रभात कुमार को राष्ट्रपति पदक से सम्मानित किया जाएगा। स्वतंत्रता दिवस 2023 के अवसर पर Jharkhand पुलिस के सत्रह अधिकारियों और कर्मियों को पुरस्कृत किया जाएगा, जिसमें विशिष्ट और सराहनीय सेवा के लिए आईजी प्रभात कुमार को राष्ट्रपति पदक प्रदान कर सम्मानित किया जाएगा। वहीं पुलिस के कर्तव्यनिष्ठ छह अधिकारियों और कर्मचारियों को वीरता पदक और ग्यारह पुलिस अधिकारियों और कर्मचारियों को विशिष्ट और सराहनीय सेवा के लिए 2023 के राष्ट्रपति पुलिस पदक से सम्मानित किया जाएगा। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने राष्ट्रपति पदक, राष्ट्रपति पुलिस पदक और पुलिस पदक पीएमजी के लिए पुलिस अधिकारियों और कर्मियों के नामों की घोषणा कर दी है। सीयूजे ने निकाली तिरंगा यात्रा। हर घर तिरंगा अभियान के तहत सीयूजे Jharkhand केंद्रीय विश्वविद्यालय में सोमवार को कार्यक्रम आयोजित किया गया। इसके तहत कुछ गांवों में घर घर जाकर तिरंगा लगाया गया। इधर आज़ादी के अमृत महोत्सव पर Ranchi विश्वविद्यालय एनएसएस और नेहरू युवा केंद्र द्वारा सोमवार को हर घर तिरंगा यात्रा सह प्रभात फेरी निकाली गई। इस प्रभात फेरी को राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने राजभवन से हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। बता दें, हर घर तिरंगा अभियान के तहत सीयूजे सोमवार को कार्यक्रम आयोजित किया है।
Jharkhand के 16 जिलों के 450 गांव डायन बिसाही के मामले में खतरनाक। Jharkhand में 16 जिलों के 450 गांव और टोले डायन बिसाही के मामले में खतरनाक हैं। इनमें से ज़्यादातर गांव सुदूर और दुर्गम इलाकों में हैं, जहां से पुलिस थाना भी काफ़ी दूर है। इन गांवों की साक्षरता दर भी काफ़ी कम है, जिसकी वजह से लोग आसानी से अंधविश्वास के शिकार बन जाते हैं। ऐसे में जब भी इन गांवों में कोई इंसान या जानवर बीमार होता है या उनकी मौत हो जाती है तो झाड़ फूंक करवाने वालों का प्रभाव बढ़ जाता है। इसके बाद इन गांवों टोलों के लोग किसी महिला या पुरुष पर डायन बिसाही करने या ओझागुनी होने का आरोप लगाते हुए उसे प्रताड़ित करना शुरू कर देते हैं। कई बार ऐसे मामले में पीड़ित महिला पुरुष की हत्या भी कर दी जाती है। पश्चिमी सिंहभूम के चक्रधरपुर में जुआ खेलते स्कूल मैनेजर सहित आठ गिरफ्तार। पश्चिमी सिंहभूम जिला अंतर्गत चक्रधरपुर में पुलिस ने जुआ खेलते आठ लोगों को गिरफ्तार किया है। खास बात यह है कि जुआ खेलने वाले आठ लोग शहर के नामचीन लोगों में शुमार हैं, जिन्हें पुलिस ने जुआ खेलते रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया है। उनमें ललन जायसवाल, निर्भय केजरीवाल, खगेश तांती, कैलाश बोदरा, रविंद्रनाथ और संजीत राम, राम कुमार सिंह और मुतजिर अंसारी शामिल हैं। इनमें से एक स्कूल के मैनेजर भी हैं, जिन्हें पुलिस ने गिरफ्तार किया है। बता दें कि पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि बड़े पैमाने पर चक्रधरपुर के रिटायर्ड कॉलोनी में नामचीन लोगों का जमावड़ा जुआ खेलने में लगा रहता है। इस सूचना पर पुलिस ने एक टीम का गठन किया। टीम द्वारा सूचना के आलोक में रिटायर्ड कॉलोनी के उस घर पर छापेमारी किया जहां पर जुए का खेल चल रहा था। स्वतंत्रता दिवस की पूर्व संध्या पर निकला तिरंगा रैली। तिरंगा रैली के मौके पर छात्र छात्राओं को संबोधित करते हुए मनिका डिग्री कॉलेज के सहायक व्याख्याता मनीष तिवारी ने कहा है कि इस तरह की प्रतियोगिता के आयोजन से विद्यार्थियों में रचनात्मक बढ़ती है। इसके साथ ही विद्यार्थियों की प्रतिभा में भी निखार आता है। मेरी माटी मेरा देश एवं हर घर तिरंगा विषय पर 15 अगस्त को विशेष जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। इस दौरान रंगोली, पेंटिंग, क्विज एवं भाषण प्रतियोगिता के प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय स्थान पर आने वाले छात्र छात्राओं को पुरस्कृत भी किया जाएगा एवं उन्हें गणमान्य अतिथियों के द्वारा प्रमाण पत्र भी दिया जाएगा। खुखड़ी खाने से चौदह बीमार सभी करने लगे उल्टी। गढ़वा जिला अंतर्गत डंडा थाना क्षेत्र की भिखड़ी पंचायत अंतर्गत पपरवा गांव में रविवार की दोपहर जहरीली खुखड़ी खाने से छह बच्चे समेत चौदह लोग बीमार हो गए। बीमार लोगों में डंडा के प्रमुख आशा देवी के पति चंदन चौधरी, उनका दस वर्षीय पुत्र प्रणव कुमार व सात वर्षीय रोहित कुमार तथा पुत्री तेरह वर्षीय खुशबू कुमारी शामिल हैं। धन्यवाद।